सवागते आपका मेरी question answer सीरीज में जहाँ पर मैं आप लोग के सवालों के जवाब दिल खोल के देने की कोशिश करता हूँ हर संड़े ये मेरी सीरीज होती है बहुत ही favorite सीरीज है मेरी बोचे बहुत मज़ाता है तो next session के लिए आप मुझसे इस video के नीचे जो चाहे वो सवाल कर सकते है और दोस्तों अगर आपका नाम नहीं आता है तो मैं माफी चाहता हूँ लेकिन बहुत सारे सवाल repetitive थे और कुछ unique सवाल थे तो उमीद करता है आपका सवाल यहाँ पे cover हो गया होगा पिछले Sunday मैंने एक poll रखा था कि भाई giveaway रखना चाहिए हर Sunday तो आप लोग ने तो भाई इतना अच्छा response दिया 65% से ज़्यादा लोग बोलते है अरे हाँ यार मज़ा आएगा रख लो तो हमें कोचिश करूँगा हर Sunday अभी कुछ ना कुछ प्रड़क्स आते हैं तो उसका giveaway करेंगे जो बहुत ही मज़ा आएगा वाला फोन है तो उसमें दो IMEI नंबर मिलेगा तीन सिम वाला है तो तीन IMEI नंबर मिलेगा तो पर्टिकुलर सिम कार्टी के लिए आपको पर्टिकुलर IMEI नंबर असाइंड होते हैं तो यह आपको ध्यान रखने पड़ेगा समी जहन पूछते कि Intel स्मार्टफोन के लिए प्रोसेसर क्यों नहीं बनाती है और GTA 4 Android में कब लौन्च होगा बहुत ही अच्छा सवाल कि आपने इंटल स्मार्टफोन के लिए प्रोसेसर क्यों नहीं बनाती है यह तो मुझे फिलाल के लिए नहीं पता उनको बनाना चाहिए और अगर वो बनाना शुरू करती है तो market में competition बहुत ही बड़ी जाएगा और यह बहुत ही बड़ी कमपनी है क्योंके laptop, desktop में हमां पता है कि Intel क क्या खेल कर रही है पर एक चीज़ है कि शायद से वो 5G modem बना रही है mobile के लिए जो आपको शायद से Apple के iPhone में देखने को मिलेगा 2020 से यह तो बाते हो रही थी GTA 4 क्यों नहीं आया तो मुझे नहीं पता, actually मैं Rockstar जो यह company है वो लोग क्या करते है मैं आपको बता रहे तो जब भी 10 साल इनकी जो anniversary होती है उस particular game को वो लोग मोबायल में port करते है यही सीज हमें San Andreas, White City और Bully के साथ में देखने को मिला लेकिन अभी GTA 4 को अलड़ी 11 साल होने को आ गया है, 2008 में आई थी, तो 2018 जाके भी 2019 हो गया है तो मुझे नहीं पता, शायद से optimization का सीनों का port करना में problem हो रही होगी क्योंकि game बहुत ही high graphics में आपको पता होगा अब मुझे नहीं पता हो लोग ने ऐसा क्यों किया है तॉमसन का 43 4K में तो बेटर मिलेगा, और 40 इंच वाला भी तॉमसन का में अन्बॉक्सिंग क्या हो, उसमें भी 4 4K मिलता है, वो सिफ 21,000 का है तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन अगर नहीं समझ नहीं आ रहा तो Mi 4A Pro ले लो 43 इंच का, फूल HD वाला, ये भी TV काफी बेटर है सिदान्त भगत पुछते के, will you switch to OnePlus 7, can make a video on it देखिए, OnePlus 7 आएगा तब देखेंगे, क्योंकि OnePlus के phones अच्छे होते हैं, और OnePlus मुझे कभी बेचता नहीं है अगर इस बार बेचता है, मुझे phone अच्छा लगता है, तो obviously मैं switch कर दूँगा अपने Vivo से, क्योंकि मैं क्या कर सकता हूँ, Vivo चल रहा है, चल रहा है गुर सेवक सिंग पूछते के, भाई, why Snapdragon is so popular than MediaTek, देखिए, गुर सेवक जी, बात ये है के, Snapdragon ने एक टाइम पर हमें बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोसेसर दिया है, एक टाइम पर उसने continuously launches किया है, और उसने optimize किया है, ग्राफिक उनका जो GPU है, वो Adreno वाला वो भी कम्पीट कर रहा है, Snapdragon के लिए, इसलिए उस टाइम से जो Snapdragon famous था, क्योंकि MediaTek मार्केट पर नहीं था, Samsung एक जिनोस इतने चलते नहीं थे, यही एक रिजन, Snapdragon इसलिए मशूर था, आप MediaTek अच्छा काम कर रहा है, तो आप दोने में टक्कर अच्छी हो रही है, तो यही कुछ सीने, आयो शुवरवानी बोलते है भाई, I love you, love you too, should I wait for Poco F2 और Asus Zenfone 6Z, भाई देखिए Zenfone 6Z का मुझे नहीं पता का पाईगा, लेकिन Poco F2 तो वो April में आने वाला है, ऐसी यहां पे बाते हो रही है, तो आप Poco F2 का wait कर लो, वो आपको बहुत ही बेटर रहेगा, अमन करने का होगा, मैं लिलू के ने लिलू, wait करू अगरा, देखिए Realme 3 Pro के लिए wait कर लो, मैं सबसे पहला एकी चीज़ कहता हूँ, जब आएगा तो ही मैं आपको बोलूँगा, उसके बाद ही आप decision लेना, कि Note 7 Pro लेना है कि ने लेना है, लेकिन wait कर लो, देख लो, उसके Predator है, Republic of Gamers, ROG वाले है, ऐसे आपको बहुत सारी मिलेंगे, तो आप वहाँ पर जाएकि अपने सबसे जो चेक आउट कर सके, MSI वाली भी मिल जाएगे वैसे आपको उस प्राइस के अंदर, यहाँ पर Ram Singh दूरवे, Ram Singh मुझे नहीं पता, लेकिन Ram Singh दूरवे मुझे इसा सकता हूँ, Real Star बोलते है, वीवो S1 कवाएगा, यह भी मुझे नहीं पता कि वीवो S1 कवाएगा, अब देखते हैं कि लोग मुझे से पूछते हैं कि वो लोग सवस्ते हैं कि इस फिल्ड में हूँ, कमपनी से बाच्चीत होती है, तो शाहत मुझे पता होगा, लेकिन सिस्टम अपडेट से Android 9 Pie में अपडेट हो सकता है, जी हाँ, Redmi Go में अभी Android Go, Oreo Edition चल रहा है, तो क्या पता, फ्यूचर में बोलक अपडेट पुश कर दे, तो Android 9 Pie वाला भी अपडेट आपको मिल जा, तो भाई, यह सॉफ्टर से होता है, यह कोई hardware वाला सीन नहीं है, तो पहले आएगा, लेकिन अभी Light L1 और Max M1 में मुझे अभी तक कुछ नहीं पता कब पुश करेंगे, और officially भी उन्होंने अनूंस नहीं किया, जबकि उनको करना चाहिए, लेकिन अभी तक उन्होंने कुछ नहीं पता है, अजर कान बोलते हैं कि, असलाम वालीकुम, वालीकु 845, उसके अलावा बाकी वो फोन भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर आपको नया डिजाइन चाहिए, आपको डिस्प्ले थोड़ा बेटर चाहिए, तो Redmi Note 7 Pro है, तो आप वो जाके पर्चिस कर सकते हैं, इससे जाता में और कुछ नहीं कहूंगा, यहाँ पर वीडियो 4U ने काफी लंबा सवाल पूचा, मैं छोटे में समझा रहे था, कि उन्हें ने बोला कि मेरे पास बहुत सारे मोबाइल आते हैं, अन्बॉक्सिंग के लिए, इसके लिए, उसके लिए, तो मेरे पास सब वो फोन पढ़े रहे जाते हैं, तो क्या आप इस फोन को सारे फोन के लिए उसमें help हो जाती ही, तो मैं आप लोगों को अच्छा वीडियो दे सकता हूँ, तो यही एक reason है, बार-बार मतलब आ गया और उसको giveaway करना, तो मुझे जानता है, ठीक नहीं लगता है, यह मैं ऐसे सूचता हूँ, यहापर जो वो Honey Bucks मनसूरी पूछते हैं, कि Assalamualaikum वालेकुम असलाम, वो पूछ रहे, Snapdragon 855, Exynos 9820 और Kirin 980, यह तीनों में से कौन सा processor better है, तीनों में से मेरे साब से Snapdragon 855 better है, यह 5G ready है, 7NM पर बेच्ट है, जबकि Kirin 980 भी 7NM पर है, हाला कि Exynos 9820 आपको 8NM पर मिलता है, अब तीनों ही processor बहुत ही powerful है, और comparison करना मतलब पूछ किल हो जाएगा, जहाद तक मुझे इसा लगता है, 855 का जो N2D score है, वो भी ज़्यादा है, अगर आप Exynos 9820 और Kirin 980 से compare करते हैं, तो पहला आएगा Snapdragon 855, फिर Kirin 980, फिर उसके बात आता है, Exynos 980 according to me, अमरूत तानसू, मिश्रा पूछते, Redmi Note 7 Pro का 6GB, 120GB variant कब सेल प 2020 की बात हो गई, लॉंच करके एक महिना होने को आएगा, अभी तक आपके 6122 को सेल पर नहीं जाएगा, तो यह बहुत 9 साफ यह वाली बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए, अवेलेबल है, तो कर दो लोगों के लिए, और इनका flash sale तो मुझे बिलकुँ भी नहीं पसंदा, त यहां तक मुझे लगता है, यहां पर clashes gaming पुछते, youtube channel grow करना है, कुछ tips दो, consistency, patience, passion, no jealousy, no fighting, no hit comments, patience, consistency, repeat करते रहो, और काम करते रहो, यही एक तरीका है जिससे आप अपने channel को grow कर सकते, और इसे ज़्याद हमें क्या कर सकता हो, यहां पर अभी .m27 tech ने काफी लंबा सवाल कि इंडिया में छोटे में समझा था, और उन्होंने रिसे काफी point की बात करी, कि जो Mi A2 जब launch हुआ था, Android 1 वाला phone था, फिर Mi A2 Lite भी आया था, लेकिन इंडिया में Redmi 6 Pro बनके आया था, उन्होंने rebrand किया था, और उसमें MIUI दिया था, Android 1 नहीं था, तो क्या Mi A3 जब launch होगा, त उसका जो लाइटर है का Mi A3, वो इंडिया में Redmi 7 Pro बनके आ सकता है, आपने सही का, आ सकता है, उसके पर अब में जादा कुछ नहीं कह सकता हो, क्योंकि Redmi 7 Pro को भी वो लोग कुछ Mi UI गुसा के, रिब्रेंड़ेट वरशन बना के, इंडिया में लेके आ जाए, तो, जैसे उन् Honor Play 2 का release date, बतलब launch पूच रहे कि कब हो सकता है, देखिए Honor Play 2 बहुत ही मशूर phone है, अभी शायद से 15,000 की price में आपको मिल रहा है करी 970 वाल प्रोसे से gaming smartphone है, वैसे, Honor Play 2 कभी आएगा हमें ये अभी नहीं पता, और Honor की तरफ से हमें अभी तक कुछ leaks भी नहीं मिली ना कुछ Officially इसा पता चल रहा है, तो Honor Play 2 का भी मैं जानता हुआ काफी सार लुक वेट कर रहे है, अगर आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन इस साल तो वैसे आपको देखने को मिली जाएगा, तो तो तोलब सब पेशन सकीजे, हर्शित यादो पुछते है कि पंच होल डिस्प्ले मिड रेंज में कब से आना स्टार्ट हो गया, देखे आएगा, 100% आएगा, जबकि स्नाप डेकन 675, 660, वाटर ड्रोप मॉच वाले डिस्प्ले वाले फोन, अंडे डिस्प्ले फिंगर पेट स्कैनर आगया है, आपको 48 मेगा पिक्सल, ट्रिपल कैमेरा जब 20,000 रूपी की तो Realme 3 का कैमेरा बैटर है, मैंने कमपैरिजन किया हूँ, आपको क्लियरली सुर्डी में बता दिया हूँ, नाइट स्केप, क्रोमा बूस्ट मिलता है, और सेल्फी में भी डीटेलिंग Realme 3 की बैटर है, अगर कैमेरा प्रायरिटी है, तो Realme 3 आप जाके ले सकते हैं, दीप यह रेकमेंड करता हूँ, उसके बाद OnePlus 60 तो थोड़ा सा पुराना हो गया है, लिए OnePlus 7 कफी वेट के लेना बैटर रहेगा, और फाइनली आपको अगर चाहिए थोड़ा सा स्टाइलिश और पॉपट वाले कैमरा ला, तो वो वीवो नेक्स आप जाके ले सकते हैं, यहाँ अब नोवो रोई बोलते हैं, लव यू ब्रो, लव यू टू ब्रो, बहुत बहुत खुशी होती है, जब आप प्यार देते हैं, दस हजार में कौन साफ मोबाइल बेस्ट होगा, अरे इथने फोन है ना, एसुस मैक्स प्रो M2, मेरे साब से यह बेस्ट है, क्योंकि अभी 3 अब बेस्ट आइपल टीम कॉनसाप लिस पिक, I know it's not technical, कोई बात नहीं, देखें, honestly मैं ऐसा बंदा हू, इंडिया में रहता हू, लेकिन cricket नहीं देखता हू, तो बी ओने सिट नहीं देखता हू, जैसे कि मैं फोटबोल भी नहीं देखता हू, तो ऐसी चीज़ भी देखता Tech Experts, Public का Review कहा से लेंगे, आपको फिर परस्नली जाना पड़ेगा, रास्ते मर लोगों को पूछने के लिए के बाई, क्या Phone News कर रहा है, अच्छा लग रहा है, कैसा चल रहा है, फिर वो एक Survey करना पड़ेगा, Tech Experts तो बहुत है, YouTube पर इधर उधर आपको मिल जाते, तो आपको फॉलो करना है, बस, प्रनेर रॉक्स बोलते है कि रोईस वीवो आईकू, और ब्लेक शाक 2 रिलीज देट इन इंडिया, देखे ब्लेक शाक 2 इस साल बहुत ही जल्दी आएगा, हाइस पॉसिबिलिटी में के महिने में इंडिया में देखने को मिलने माला है, वीवो इस टाइम वीडियो ट्रेंडिंग में गई थी, तो क्या फिलिंग आई थी, अच्छा लगा था, यकीन नहीं हो रहा था, अल्ला से बहुत खुश हो गया था, मैं इती दुआ किया था, क्या हो सकता है, इसा कभी मेरी वीडियो ट्रेंडिंग में जाएगी और ऐसी हुआ, क चले में यह बहुत डिफिकल्ट सवाल है, इतने सारे मेरी इतनी बड़ी फैमिली है कि मैं किस-किस के कमेंट पिक करो, टॉप 5 हो मैं पिक ही नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि सब के साथ नाहीं साफ होगी, सारे लोग की टॉप कमेंटर से, तो मैं इसको स्किप करूँगा, इम पोको F1 Lite और पोको F2 जो Geekbench पर लिष्ट हुए तो वो फेक थे, XDAW ने कनफर्म कर दिया था, तो मैं नहीं बता सकता है कि पोको F1 Lite करके भी कोई फोन आएगा, लेकिन पोको F2 आएगा, उसके लापको वेट करना पड़ेगा, अंकुर सिंग पूछते है, शुट भी साथ ये सवालों के जवाब पसंद आए तो दो ज़रू सिस्वीट को लाइक करना और नेक्स शेशन के लिए भी सवाल कर लेना, मिलते आफ से ग्रेव दो में एक ने वीडियो को साथ, टिर देव ग्रेट देव ग्रेट देए, और अल्वेस केप स्माइलिग!